नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, महंगाई भत्ता पर सरकार की सफाई, क्या है रणनीति? नहीं काटेंगे और नहीं देंगे भी। सरकार सुना रहे हैं केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर को उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ इकहत्तर की युद्ध की कहानी। उस समय क्या हुआ था और क्या है सरकार की रणनीति, क्या दिया सफाई, तो ये सभी बातों की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो देखते रहिए वीडियो को अंत तक। यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे।
दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
दोस्तों, जब से 23 अप्रैल 2020 को फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया था कि जो केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर्स का जो डीए है उसको जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक का डीए नहीं दिया जाएगा। उसके बाद सरकार के लगातार घेराव किए जा रहे हैं और केंद्रीय कर्मचारी यहां तक की धमकी दे रहे हैं कि हम लॉकडाउन के बाद हड़ताल भी करेंगे यदि सरकार आदेश वापस नहीं लेती है तो। सरकार अपने बचाव में लगातार अपने ट्विटर हैंडल पर कुछ न कुछ पोस्ट करते रहते हैं और लगातार मीडिया में बयान देते रहते हैं। इसी तरह के बयान ये दिया गया है कि जो भी मीडियम और स्मॉल कैटेगरी के जो भी व्यापारी है उसको सपोर्ट करने के लिए और जो कोरोना वायरस से लड़ाई के लिए फंड इकट्ठा करने के लिए ये कदम उठाया गया है। दोस्तों, भाजपा सरकार का कहना है कि सिर्फ भत्ते में जो वृद्धि हाल ही के दिनों में की गई थी उस पर रोक लगाई गई है और इसे हालात सही होने पर फिर से लागू कर दिया जाएगा। मोदी सरकार द्वारा निर्धारित 17% की दर से डीए और डीआर का भुगतान जारी रहेगा। जैसे ही सरकार नई दरों पर कोई निर्णय लेगी, इस दरों का संशोधित कर नई दरें लागू कर दी जाएगी। कर्मचारियों के महंगाई भत्तों की वजह से जो पैसे की बचत हो रही है उस पैसे का उपयोग सरकार कोरोना वायरस से लड़ने में खर्च कर रही है। दोस्तों, सरकार के इस फैसले के बाद कांग्रेस भी नहीं छोड़ी। कांग्रेस कांग्रेस की तरफ से ये बयान जारी किया गया कि सरकार को इस तरह का डिसीजन लेने की कोई जरूरत नहीं थी। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी सरकार के फैसले को गलत बताया है। अब खुद सत्ताधारी पार्टी भाजपा ने इस बारे में सफाई पेश की है कि पार्टी के आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर लिखा गया कि डीए और डीआर में कट, कोई कटौती नहीं की गई है। जनवरी 2020 से लागू बढ़ोतरी के अनुसार भुगतान होगा। यानी जो आपका डीए है वह 17% ही मिलेगा जुलाई 2021 तक। इस बारे में सरकार कोई चर्चा नहीं कर रही है कि जो जनवरी 2020 से जो डीए बढ़ा है उस मामले में कोई बातचीत नहीं हो रही है। वही दूसरी तरफ सरकार ये कहानी भी सुना रही है। एक तरफ तो बोल रहे हैं सरकार कि केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर की जो भत्ता है नहीं काटा गया है, और दूसरी तरफ ये कहानी भी बता रहे हैं कि जो उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो वार हुआ था, जो उन्नीस सौ बासठ इंडिया चाइना और उन्नीस सौ इकहत्तर जो भारत पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध हुआ था, उस सिचुएशन में भी जो केंद्र सरकार के द्वारा जो कदम उठाया गया था उसमें एक कंपलसरी कर दिया गया था जितने भी टैक्स पेयर है और इंक्लूडिंग जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसको जो सैलरी का 18 प्रतिशत तीन से पाँच सालों के लिए यह अनिवार्य कर दिया था कि जमा जो सरकारी खजाना में जमा करने के लिए। केंद्र सरकार के इस फैसले के बाद उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड सरकार के द्वारा, इवन तमिलनाडु सरकार के द्वारा भी ये फैसला उठा लिया गया है कि जितने भी उसके स्टेट कर्मचारी है उसको जो महंगाई भत्ता है उस पर रोक लगा दिया गया है जुलाई 2021 तक। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश सरकार का कहना है कि इससे जो दस हजार करोड़ का सरकार को फायदा हो रहा है जिसे वह कोरोना के इस लड़ाई में लगाएगा।
दोस्तों, ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट में जा चुका है। आर्मी ऑफिसर ने इसको सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को चैलेंज किया है। तो आखिरी डिसीजन अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो क्या डिसीजन देते हैं, महंगाई भत्ता सरकार को वापस लेना है या नहीं लेना है। कोई भी अपडेट आता है तो मैं आपको इस चैनल पर जरूर बताऊंगा, तो इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।